दोस्तों, आपने एक महीने पहले जब मैंने HUDCO का एक वीडियो बनाया था तो क्या आपने देखा था? आज 10 फरवरी को वीडियो बना रहा हूँ, शनिवार का दिन है। आज से एक महीने पहले 10 जनवरी का जो वीडियो बनाया था उस समय इसका भाव क्या था, पहले चार्ट के ऊपर चेक करते हैं और फिर वीडियो में आगे बढ़ते हैं। 10 जनवरी 2024 को इसका भाव था एक सौ अट्ठाईस रुपए। लोगों ने मुझे बहुत कमेंट किया कि सर ये बढ़ने के बाद क्यों बताते हो, ये तो 30-40 रुपए की चीज थी, तब क्यों नहीं बताया आपने, आप इसे 128 पे क्यों बता रहे हो। टाइटल क्या था वीडियो का? टाइटल था वीडियो का HUDCO breakout, टारगेट 200 प्लस। गवर्नमेंट ने बढ़ाई होल्डिंग, सरकार ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई थी और टारगेट को 200 प्लस क्या हो सकता था, इसमें पूरा डीप एनालिसिस किया था। इसको जाके देखना, एक महीने पहले की डेट है, 5000 व्यूज आए थे, चैनल नया नया था, एक महीने में 50,000 सब्सक्राइबर्स हो गए, सब आपकी कृपा से। आज की वीडियोस में लाखों व्यूज आ रहे हैं, सब आपकी कृपा से। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। वीडियो नहीं मिलती वो इसलिए नहीं मिलती क्योंकि आपने चैनल को सब्सक्राइब तो शायद कर लिया है, बेल नोटिफिकेशन ऑन नहीं की होगी, इसलिए सभी वीडियोस टाइम पे आपको नहीं मिलती है। वो लोग मुझे कमेंट करते हैं सर आईआरबी का बताओ, ये बताओ, वो बताओ, सारी वीडियोस अवेलेबल है कंप्लीट। आप जाके देखो, जिस वीडियो को आप ढूंढने की कोशिश करोगे सब आपको मिलेंगे। लेटेस्ट जीटीएल के बारे में डाला है, येस बैंक के बारे में डाला, पंप एंड डंप सादा सर के ऊपर बहुत सवाल किया थे, पंप एंड डंप है क्या उसके ऊपर डाला। मतलब जो शेयर आप ढूंढना चाहेंगे वो आपकी नजर में जो शेयर होगा यहाँ पे आ जाएगा, नहीं तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए, उसके ऊपर वीडियो आपको मिल जाएगी। अब आज की वीडियो का मुख्य एजेंडा क्या है, हम ये देखना चाहते हैं क्या HUDCO को अभी भी, HUDCO कहें या HUDCO कहें, क्या अभी भी इसको होल्ड किया जा सकता है? अगर होल्ड करें तो टेक्निकली चार्ट के हिसाब से, vipul kaushik के हिसाब से नहीं, कोई बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं है, ना तब दी थी ना आज दे रहा हूं, ना बेचने के लिए कह रहा हूं ना खरीदने के लिए कह रहा हूं, आपको ये समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर चार्ट से बातें की जाएं, अगर ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर से पूछा जाए तो क्या स्टॉप लॉसेस चार्ट हमें बताता है, क्या ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर कहता है। तो अगर हमें पोजीशंस बनानी है इस बढ़ते हुए भाव पे भी, जहां पे भाव क्या हो गया है 200 का हमने अंदाजा लगाया था और एग्जैक्ट दो सौ रुपए पंद्रह पैसे की क्लोजिंग है फ्राइडे की। पहले तो ये बताओ कमेंट सेक्शन में कि मजा आया कि नहीं आया, है ना। ऐसे ही बहुत सारी वीडियोस हैं, मैं कोशिश करूंगा कि हर महीने के एंड में एक ऐसी वीडियो लेके आऊं जहां पे मैं अपने चैनल की एक महीने की परफॉर्मेंस कि कौन कौन से स्टॉक किस डेट पे हमने डिस्कस किए थे, वहां से वो स्टॉक गिरे हैं या बढ़े हैं, ताकि आपको समझ में आए कि शेयर बाजार बहुत ही शानदार चीज है अगर उसको सही से टाइम किया जाए। कहा जाता है कि we can not time the markets, but I try to time the markets, क्योंकि मैं कोशिश करता हूं समय पे न्यूज पढ़ने की, मैं कोशिश करता हूं समय पे एनालिसिस करने की। जब समय पे स्टडी कर लेंगे तो this is called timing the markets. हो सकता है आपकी एंट्री अच्छी हो। एक सौ अट्ठाईस रुपए से पहले ये स्टॉक चालीस पचास रुपए से बढ़ता बढ़ता पहले भी 3 गुना हो चुका था, यहां से भी ये शेयर डबल हो गया। यही शेयर बाजार की खूबसूरती है, आपको चीजों को ढूंढना आना चाहिए। अब हमें ये देखना है कि क्या प्राइस के अंदर कुछ करेक्शन है। सबसे पहले तो जो लोग नहीं जानते HUDCO को मैं बता दूं HUDCO क्या करती है। HUDCO एक सरकारी कंपनी है, आपको पता होना चाहिए। अर्बन डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन है जिसका नाम हाउसिंग एंड अर्बन डेवलपमेंट, मतलब it is primarily engaged in the business of financing housing and urban development activities in the country.
हाल फिलहाल निर्मला सीतारमण जी ने जो इंटरिम बजट दिया है वहां पे भी कहा गया है कि जो हाउसिंग है, हाउसिंग के ऊपर काम किया जाएगा, हाउसिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को मजबूत किया जाएगा। हमारी सरकार चाहती है सबके पास अपना घर हो, पक्के मकान हो, तो कहीं ना कहीं उस सेगमेंट में ये कंपनी काम करती दिखाई देती है। सरकारी है तो कमाल है। गवर्नमेंट इसमें अपना स्टेक बढ़ा रही थी, मैंने आपको कहा था सरकार अपना स्टेक बढ़ा रही थी। अब इक्यावन परसेंट के आसपास का स्टेक था, करेक्ट। तो यहां पे अब स्टेक को दिसंबर में पचहत्तर परसेंट मतलब ऑफलोड किया गया है छह परसेंट के आसपास। क्यों किया गया है? क्योंकि सेबी ने कहा है कि किसी भी कंपनी के अंदर में जो प्रमोटर स्टेक है वो पचहत्तर परसेंट से ज्यादा नहीं होना चाहिए। तो HUDCO ने अपना जो स्टेक है वो कम कर दिया है और कहीं ना कहीं वो सेबी नॉर्म्स के आसपास में आ गए, तो इसको सेलिंग नहीं कहेंगे। अब इसको देखेंगे ये माल गया तो गया कहां, ये माल गया है इंस्टीट्यूशंस के पास में। अब गवर्नमेंट ने, आप कहेंगे अरे यार गवर्नमेंट तो बेच के भाग रही है, गवर्नमेंट बेच के नहीं भाग रही है, सेबी ने कहा है कि पचहत्तर परसेंट से ज्यादा आप रख नहीं सकते हैं। तो यहाँ पे एफआईज ने पोजीशंस डबल किए हैं, देखिए लगातार बढ़ा रहे, पॉइंट वन टू था, point three, point three two, point six five, point one two. मैं भी सरकार की सुनता हूं, ऐसे शेयर्स में काम करने की कोशिश करता हूं जो सरकार जिसके बारे में कुछ कह रही होती है वही मल्टीबैगर होता है। आईओसी दिया था ना एक सौ तीस रुपए पे, आप कहते हैं बढ़ने के बाद बता रहे हो, आईओसी दो सौ रुपये हो गया, वन नाइनटी प्लस का हाई लगा दिया, ठीक है ना। इंस्टीट्यूशंस सेवन परसेंट से इलेवन परसेंट, तो यहां से जो पोजीशंस निकली हैं वो छह परसेंट के आसपास कहां गया है, उसमें से पांच परसेंट के आसपास गया है एफआईएस के पास और इंस्टीट्यूशंस के पास में। पब्लिक ने भी इसमें इंटरेस्ट दिखाना स्टार्ट किया है। This is nice, it is always nice. But public के पास है क्या? सिर्फ ग्यारह परसेंट इक्विटी, बारह परसेंट इक्विटी, मतलब सिर्फ बारह परसेंट शेयर पब्लिक के पास में है। पब्लिक क्या ही उखाड़ लेगी, सोच के देखिए, पब्लिक इसको नहीं ड्राइव कर सकती। और सोचिए जो ग्यारह परसेंट आपके पास में, कल को एफआईज गवर्नमेंट से या आपसे कुछ माल ओपन मार्केट में लेने लगते हैं तो ये भाव और ऊपर जा सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे ये एक अच्छा सिनेरियो मुझे दिखाई दे रहा है, बहुत ही शानदार सिनेरियो दिखाई दे रहा है। अब कहानी कर लेते हैं भैया इस कंपनी की असली हाईलाइट क्या है, ये शेयर दो सौ रुपए क्यों हुआ? कहा जाता है कि शेयर बाजार फॉरवर्ड लुकिंग है, हमेशा से उसको एंटिसिपेशन रहती है कि आने वाले टाइम में क्या हो सकता है। शायद शेयर बाजार के विशेषज्ञ या ये जो निवेशक रहे हैं इनको हो सकता है अंदाजा हो, हो सकता है एक एस्टिमेट हो, हो सकता है एक नॉलेज हो, एक इंफॉर्मेशन हो, इनसाइडर न्यूज तो नहीं कहूंगा, बट हाँ ये लोग बहुत समझदार होते हैं, जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं कहीं भी पैसा लगाने से पहले सोचते हैं, दस बार सोचते हैं। आपकी और मेरी तरह रिटेल की तरह किसी भी शेयर में कूद नहीं जाते कि वीडियो देखा और जंप मार लिया, है ना। आप हम ये हमेशा से इनकी टीम होती है, एनालिसिस करते हैं, तब जाके किसी में निवेश का ये प्लान करते हैं। तो अगर बड़े निवेशक कुछ प्लान कर रहे हैं तो आपको भी एक बार उसमें इंटरेस्ट तो लेना चाहिए, आपकी वॉच लिस्ट में वो हिस्सा होना तो चाहिए, राइट। तो अब कहानी क्या है, अब इस, इस भाव को बढ़ाने वाली जो न्यूज है वो बम्पर रिजल्ट है, Bumper result, bumper result, पच्चीस परसेंट की ग्रोथ आई है। और सबसे बड़ी बात, इसको बहुत डिटेल में नहीं देखेंगे, अगर आप देखने की कोशिश करें तो संजय जी कह रहे हैं कि भैया we are looking for the ECBs, external commercial borrowings, to root the optimise the cost of borrowing. Cost of borrowing को कम करने के लिए ईसीबीज का सहारा वो लेंगे। और यहाँ पे HUDCO ने कहा कि पहले हमारा दस हजार करोड़ के आसपास का मार्केट कैप था मार्च में, जी हाँ बिल्कुल भाव जब कम था, अब दो हज़ार तेईस में अब आते हैं दिसंबर तक आते आते भाव जो भाव बढ़ने की वजह से हमारा जो मार्केट कैप है चालीस हजार करोड़ से ज्यादा का हो गया। यही होता है। अब कहानी क्या है, सबसे अच्छी कहानी जो मुझे दिखाई दे रही है इसमें, जो हाईलाइट है इसका, ये बहुत हाईलाइट है, बहुत ही शानदार चीज जो मुझे इसमें दिखाई दे रही है, ये कमाल की चीज है। कोई भी फाइनेंस की कंपनी होती है तो उसका आपको देखना चाहिए पहले जीपीए, और एनपीए, मतलब एनपीए के ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए कि क्या नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स गिर रहे हैं क्या जीएनपीए है, राइट। तो यहाँ पे नेट और नेट एनपीएस की अगर बात करें तो non performing assets significantly reduce to 3.14% year on year from 4.12%, ये गिरावट आई है। और जो नेट है, नेट गिरा है 0.96% से 0.44, ये बहुत अच्छा फॉल है। और जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है 25% के आसपास में, बहुत ही शानदार एक रिजल्ट इसके ऊपर डाल लेते हैं। इस खबर को हमने वेरीफाई किया, जी बिजनेस की न्यूज़ है, हमारी न्यूज़ नहीं है तो कोई सोचे तो। बाकी हालांकि ये जो न्यूज़ है, क्योंकि मैंने पेड लिया हुआ है स्क्रीनर का, आप चाहे तो फ्री में भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे अगर देखने की कोशिश करेंगे तो यहाँ पे भी ये दिखाई दे रहा है। रिजल्ट्स की अगर बात करते हैं तो रिजल्ट्स में ये साफ साफ दिखाई दे रहा है। क्वार्टरली रिजल्ट्स को देख लेते हैं। क्वार्टरली रिजल्ट्स के अंदर में सितंबर में जो सेल्स थी, सेल्स रिवेन्यू था 1800 करोड़ का था, दिसंबर में आके 2013, ये कम से कम भी तो 25% के आसपास का इंक्रीमेंट दिखा था। प्रॉफिट देखिए 600 करोड़ से 688 करोड़, ये बड़ा अच्छा रिटर्न है। नेट प्रॉफिट बढ़ा है, ईपीएस बढ़ रही है, नेट प्रॉफिट 450 करोड़ से 519 करोड़। तो ये यहाँ पे ओवरऑल, ओवरऑल सिनेरियो पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। तो फंडामेंटली तो कंपनी स्ट्रांग हो रही है। और अगर कुलश्रेष्ठ जी की बात करेंगे, संजय कुलश्रेष्ठ को सुनते हैं तो बड़ा अच्छा ऑप्टिमिस्टिक है, उनका मानना है कि ये सेगमेंट के अंदर ग्रोथ बहुत अच्छी है। अब बात कर लेते हैं कि फंडामेंटल्स तो ठीक है, न्यूज अच्छी है, प्रॉफिट अच्छा आ गया, टेक्निकली, अब टेक्निकली करने के लिए सबसे पहले हमारे पास होना चाहिए ट्रेंड ट्रेडिंग कैलकुलेटर, जो सिर्फ मेरी वेबसाइट पे मिलता है, मेरे ही ट्रेडिंग मेंबर्स के पास में, कोई कमर्शलाइज नहीं है, कोई बेच नहीं है, कुछ नहीं है। तो यहाँ पे आपको जाना होगा मेरी वेबसाइट के ऊपर में, जो लोग मेंबर्स हैं, जो लोग मेंबर्स नहीं हैं अनफॉर्चुनेटली हम यहाँ देखेंगे उसको। तो यहाँ पे हम डालेंगे HUDCO, H U D C O N head come and click go. 200 पे स्टॉक चल रहा है, आपको मालूम ही है। तो सबसे पहले टीटीसी से एक रिजल्ट ले लेते हैं, उसके बाद चार्ट के ऊपर इसको वेरीफाई करते हैं, समझ में आएगा तो पोजीशन बनाएंगे, नहीं तो छोड़ देंगे। ब्रेकआउट प्राइस के ऊपर सबसे पहले नजर डालनी है 196 का। 196 के ऊपर ब्रेकआउट है, 210, 225, 240, ये इसके टारगेट्स इमीडिएट स्विंग टारगेट्स हैं। ये हमेशा देखिए पोजीशन ऑब्लिक स्विंग है। मैं इससे पूछता रहता हूं कि 240 हो जाएगा तो 240 के ऊपर क्या जाएगा, फिर इसमें बात करेंगे। यहाँ इसमें मैनुअल ऑप्शन दी हुई है, इसको डालेंगे तो हम इसमें पूरी पोजीशंस बना सकते हैं। नीचे में सपोर्ट क्या है, 182 से लेके 196 का एक ब्रैकेट है, ये मेरा सपोर्ट जोन काम करने वाला, तो ये तो हो गया था। अब इंट्राडे में कल क्या हो सकता है, मतलब मंडे को क्या हो सकता है, अगर दो सौ दो रुपये इक्यावन पैसे के ऊपर बाजार चलता है तो 203, 206, 209 ये इंट्राडे के टारगेट्स हो सकते हैं। और ऊपर जाएगा 12, 16, 19, ये एक हर्डल का काम करेगा 19 के पास में, 19 को क्रॉस करता है, स्टे करता है 22, 26, 29, ये लास्ट डेडलाइन होने वाली है। सपोर्ट कहाँ रहेगा, वन नाइनटी सेवन रुपीज एटी पैसे इंट्राडे के लिए, ये ब्रेक करता है 197, 193, 190। अब आपको अभी दोनों साइड बता रहा हूँ, क्यों ना बताऊं, ट्रेडिंग करनी है तो दोनों साइड, किसी भी साइड बाजार को मूव कर सकता है, इन्वेस्टमेंट करनी है तो दोनों साइड पता होनी चाहिए। यही तो स्मार्ट और इंटेलिजेंट ट्रेडिंग है आज की डेट में। इमोशनल ट्रेडिंग जब तक करोगे ना नुकसान होगा। आप सोचोगे यार HUDCO पसंद है, 200 पे लेके बैठा रहूं, 600 होने वाला, ठीक है, अगर लॉन्ग टर्म होराइजन है अच्छी बात है। अगर 15 दिन की पोजीशन बनाई है, 200 का 240 करना चाहते हो, 210, 220 करना चाहते हो, अगर आपके अगेंस्ट पोजीशन जा रही है तो स्टॉप लॉस पता होना चाहिए, राइट। तो मेरे हिसाब से तो मेरा स्टॉप लॉस ये होने वाला है, आप अपना तय कर लीजिएगा। अब चार्ट के ऊपर चलते हैं। चार्ट के ऊपर अगर मंथली ब्रेकआउट देखें सबसे पहले, तो मंथली के ऊपर मैंने एक पैटर्न फॉर्म किया था। मंथली के ऊपर में ये मेरा पैटर्न था कि ये स्टॉक के अंदर में एक बढ़िया सा राउंडिंग बॉटम मुझे दिखाई दे रहा है और ये इसका शानदार ब्रेकआउट हुआ है।
शानदार ब्रेकआउट थी। जब ये ब्रेकआउट हुआ था तो मैंने आपको यहां दिया था एक सौ अट्ठाईस रुपए पे। ये ब्रेकआउट के बाद भी ये सौ रुपए का मेरा उस टाइम पे एक एसएल था, पोजिशनल एसएल, ये मेरी पोजीशन थी, तो मैं इसको ऊपर के लिए देख रहा था। ये लेवल्स कहां से निकल के आए थे भैया? ये लेवल मैंने नहीं निकाले, ये पूरे के पूरे लेवल्स मेरे को चार्ट ने निकाल के दिए हैं, मैंने कुछ नहीं निकाला। मैंने सिंपल फिबोनाची लगाई है, फाइव थर्टीन का ब्रेकआउट मुझे दिखाई दे रहा है, ये मेरा ही सेटअप है, मुझे बहुत मस्त मजे देता है। तो ये जब क्रॉस हुआ था एक सौ एक रुपए के आसपास में, एक सौ चौबीस का फर्स्ट टारगेट था, ये हो गया था, मैंने आपको एक सौ अट्ठाईस पे ही वीडियो बना के दी थी। पहला टारगेट डेढ़ सौ रुपए का था, दूसरा दो सौ छत्तीस का, तो दो सौ दो सौ छत्तीस के लिए पेंडिंग है। दो सौ छत्तीस क्रॉस करेगा three point six one eight, three twenty and three seventy one. तो यहाँ पे जो अपर साइड के टारगेट निकल के आ रहे हैं, टू थर्टी सिक्स निकल के आ रहा है, थ्री ट्वेंटी निकल के आ रहा है और निकल के आ रहा है थ्री सेवेंटी वन। भाई ऊपर तो समझ में आ गया, स्टॉप लॉस क्या होगा, दो सौ पे खड़ा, दो सौ के नीचे स्टॉप लॉस सबसे छोटा है, वो टीटीसी से पूछ लिया हमने वन नाइनटी सिक्स, मतलब चार रुपए का स्टॉप लॉस अगर मैं नहीं ले सकता हूं तो मेरे को ट्रेडिंग करने का अधिकार ही नहीं है। अगर आप पोजीशन लंबा जाना चाहते हैं तो मेरे पास में वन नाइनटी सिक्स की बजाय मेरे पास वन एटी टू का एसएल रहेगा, which we have derived from the trend trading calculator. तो ये जोन है, अब ये बाजार कर क्या सकता है, तो ये बेसिकली ये जोन है जो हमने डिस्कस किया था, राइट। तो यहाँ पे अब खेल क्या होगा, खेल ये हो सकता है, इंट्राडे चार्ट के ऊपर चलते हैं और समझते हैं कि इंट्राडे चार्ट कर क्या रहा है। अब इंट्राडे चार्ट के अंदर में यहाँ पे एक पोजीशन दिखाई दे रही है आपको, ठीक है। ये पोजीशन कैसी दिखाई दे रही है, इस पोजीशन को ध्यान से देखने की कोशिश करें तो पिछले छह दिन से एक लोअर हाई फॉर्मेशन हो रही है और लोअर लो फॉर्मेशन भी हो रही है। तो बेसिकली तो जब तक ये चैनल ऐसे ब्रेकआउट नहीं करता है, ये ब्रेकआउट कैसे करेगा, ये ब्रेकआउट करने के बाद ये रीटेस्ट कर सकता है, रीटेस्ट करके जब चले तो आप यहाँ पे बाय कर सकते हैं, दोबारा दो सौ रुपए के ऊपर बाइंग हो सकती है, स्टॉप लॉस यही बनेगा। तो ये जो जोन है, ये जो सपोर्ट दिया गया है, this is already around one eighty two one ninety six level. तो ये सपोर्ट यहां से भी वेरीफाई हो रहा है, तो ये सपोर्ट के हिसाब से ही ये चलेगा और ये सपोर्ट अगर ब्रेक कर देता है तो करेक्शन होने के लिए पूरी पूरी चांसेस हैं, ठीक है। अब यहां पे हो क्या रहा है कि इसने फाइव ई एम ए को टेस्ट किया, फाइव ई एम ए टेस्ट किया, एट ई एम ए टेस्ट किया, थर्टीन ई एम ए टेस्ट किया। थर्टीन ई एम ए टेस्ट करने के बाद में बड़ी जबरदस्त एक डॉजी कैंडल दिखाई दे रही है, आप देखेंगे ये इसमें से ये कैंडल भी डॉजी थी, ये भी डॉजी, ये भी डॉजी। तो मोटा मोटा यहाँ पे कंफ्यूजन है कि माल बेच के निकल जाए नहीं निकल जाए। जब कंफ्यूजन हो तो सबसे बेस्ट रहता है अपना एक स्टॉप लॉस डिफाइन कीजिए, लगाइए और पोजीशंस को ट्रेल कीजिए। Always try to hold your winning stocks. आपको नहीं मालूम दो सौ का माल चार सौ, छह सौ, हजार हो सकता है, आपको नहीं मालूम दो सौ की चीज बीस रुपए रह सकती है, पर दो सौ की चीज बीस रुपए रह जाएगी ऐसा तो HUDCO नहीं दिखाई देता है। दो सौ की चीज चार सौ होने के चांसेस HUDCO में दिखाई देते हैं, वो क्योंकि एक सरकारी ऑर्गेनाइजेशन है जिस इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट की हम बात कर रहे हैं, देश की बात करें, देश के इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट में भागीदारी बड़ी अच्छी दिखाई दे रही है, तो कहीं ना कहीं दो सौ का बीस नहीं दिखाई देता, दो सौ के चार सौ होने की संभावना है। मतलब कहने का मतलब मैं अप ट्रेंड के लिए स्टॉक को प्ले करता हूँ, डाउन ट्रेंड के लिए प्ले नहीं करता। अब कुछ लोग कहेंगे यार ये इतना बढ़ चुका है, बिल्कुल आई एब्सोल्युटली एग्री भैया, ये स्टॉक बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, इसमें कोई भी शक नहीं है। ये स्टॉक तीस चालीस रुपए के आसपास में अच्छी खासी कंसोलिडेशन करने के बाद में, ये रेंज ब्रेकआउट करने के बाद में तीस रुपए का स्टॉक दो सौ रुपए हो गया। मतलब थर्टी रुपीज की चीज आपको दो सौ दिखाई दे रही है, मतलब ये सेवन एक्स रिटर्न्स आ चुकी हैं ऑलरेडी। तो इसमें से वन एक्स टू एक्स थोड़ी सी प्रॉफिट बुकिंग आ सकती है। दो सौ में से वन एक्स अगर जाता है तो थर्टी रुपीज मान लो, जहां से चला मान लीजिए, तो मतलब एक सौ सत्तर रुपए वो एक सपोर्ट के आसपास में है।
इसमें से भी थर्टी रुपीज आते हैं तो ये एक सौ चालीस रुपये मुझे तो नहीं लगता ये भाव आते दिखाई देते हैं जब तक तो कोई खास करेक्शन ना हो। स्पेशली जब स्टॉक के अंदर में प्रॉफिट अच्छा आ गया, वो भी फ्राइडे को आया है, फ्राइडे का प्रॉफिट आया तो मंडे को इसमें रिएक्शन देखने को मिल सकता है, तो हो सकता है आपके हाथ में ना आए। तो जब रिजल्ट के ऊपर चीजें भागती थोड़ा रुक जाया कीजिए, है ना, एकदम से थोड़ा कंसोलिडेट करने दिया कीजिए। आपको फोमो का शिकार नहीं होना यार, मेरे मैं पकड़ लेता हूँ दो सौ का चार सौ हो जाएगा, बट कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आपको इसको स्टॉक को वॉच लिस्ट में हमेशा रखना। अब होना क्या चाहिए समझिए, एक रूल और आपको देता हूं इस वीडियो में, मैंने आपको प्रॉमिस किया कि सब कुछ सिखाऊंगा। जब प्राइस मूविंग एवरेजेस को छोड़ के थोड़ा दूर निकल जाता है तो या तो मूविंग एवरेज आप मान लीजिए 200 के आसपास, ये मूविंग एवरेज देखिए कितना आती है, जो फाइव E M A one forty six है, eight E M A one twenty four है, thirteen E M A one zero six है, तो वन फोर्टी सिक्स से बहुत दूर चला गया है। तो अब 200 के ऊपर अगर बाइंग होगी तब भी एवरेज कहीं जाके जो फाइव ई एम ए है वो बढ़ के 146 से कहीं ना कहीं 169 होगी, वन वन सेवेंटी होगी, 180 होगी। इसके लिए ये प्राइस थोड़ा सा करेक्ट कर सकता है, ये करेक्ट करेक्शन होनी भी चाहिए, क्योंकि मूविंग एवरेज और प्राइस को अगर बुलिश होना ही है, अगर इनको भी ऐसे जाना है तो कहीं ना कहीं धीरे धीरे जाएगा, ये थोड़ी ना कि एकदम से आंख बंद करके चला जाएगा। तो यहाँ कहीं ना कहीं प्राइस जब मूविंग एवरेज को छोड़ देता है तो price tend to come to moving average, फिर सपोर्ट लेता है, फिर उसके बाद बताने की कोशिश करता है। हो सकता है सपोर्ट यहाँ पे, हो सकता है सपोर्ट यहाँ पे, यहाँ तक आएगा तो करेक्शन ज्यादा हो जाएगी, यहाँ पे आएगा तो डिसेंट करेक्शन होने वाली है। तो प्राइस मंडे को डिसाइड करेगा, मंडे को इसके अंदर में अच्छी खासी बाइंग आने वाली है या नहीं। अब ये तो बात रही HUDCO की, अब बात कर लेते हैं चैनल की। भाई चैनल को सब्सक्राइब क्यों नहीं कर रहे हो? इतने लोग वीडियो को देखते हैं, सब्सक्राइब का बटन दबाना भूल जाते हो, लाइक्स का बटन दबाना भूल जाते हो। सभी लोग अगर सब्सक्राइब करेंगे दोस्तों, आपने एक महीने में दस हजार से पचास हजार के ऊपर इस चैनल को पहुंचा दिया है। आज जिसमें वीडियो बना रहा हूं उसमें फिफ्टी फोर थाउजेंड से ऊपर सब्सक्राइबर हो चुके हैं, लगातार आपका प्यार मिल रहा है। ऐसा भी पॉसिबल अगर एक वीडियो को एक लाख लोग देख रहे हैं और सभी के सभी सब्सक्राइब कर लेते हैं तो रातों रात चैनल ग्रो हो सकता है। ग्रो होने से सबसे बड़ा फायदा क्या, आप बोलेंगे यार आपको यूट्यूब से इनकम आएगी, ठीक आएगी, कोई बात नहीं, मेहनत कर रहा हूं, आएगी तो मैं एक्सेप्ट करूंगा। आपको नहीं लगता कि ये वीडियोस ऐसी इंफॉर्मेशन क्या सबके पास जानी चाहिए? आपको क्या नहीं लगता कि ये वीडियोस इस लायक हैं कि ज्यादा से ज्यादा लोगों में फैलाई जाएं? अगर आपको जरा सा भी इसमें ईमानदारी लगती है, आपको लगता है कि मेरे एफर्ट्स जेन्युइन है, आपको लगता है मैं सच्चा हूं, तो please go and share these videos as much as possible and do like the videos. जाके पुरानी वीडियोस को देखिए, चैनल भरा हुआ है आपके लिए, इतना कंटेंट आपके लिए डाल दिया है, आप जाके देखो। सबसे बड़ी चीज आपको सिखा रहा हूं, एक प्लेलिस्ट आपके लिए बनाई है मैंने, इसको देख ध्यान से देखिएगा। ये प्लेलिस्ट आपके सब काम में आने वाली है। ये है let's learn technical analysis beginners to pro, बिल्कुल फ्री, ठीक है। एक ये हुई और एक फ्री है, ये एक वॉच लिस्ट है फ्री टेक्निकल एनालिसिस। यहाँ पे मैं बिगिनर टू प्रो की सब चीजें बिल्कुल फ्री में सिखाऊंगा, इससे कोई पैसे आपसे चार्ज नहीं किए जाएंगे। सब कुछ यहाँ पे, अभी कोई क्लासेस नहीं चल रही, क्लासेस को हॉल्ट पे डाला है मैंने। कसम खाई है कि जब तक आपका प्यार, जब आपकी मर्जी जब तक नहीं होगी, जब तक कोई क्लासेस पूरी इंडिया में रन नहीं करूंगा। क्लासेस सिर्फ यही है, फ्री है।
तो जाके सीखिए। अगर आप प्रो हैं तब भी आपके काम आएगी, अगर आप बिगिनर हैं तो भी आपके काम आएंगे। सीखना बहुत जरूरी है, सिर्फ वीडियो देखने से काम नहीं चलेगा। हर सैटरडे को एक लर्निंग की वीडियो आएगी। आज सैटरडे है, आज लर्निंग की वीडियो आपको इवनिंग में छह बजे मिल जाएगी। HUDCO की वीडियो संडे को आपको सुबह मिलने वाली है, तो तैयार रहिए, ग्यारह बजे सुबह संडे को आपको देंगे ताकि मस्त मजे से आप इसको देख सकें। पूरा प्लान रहेगा। बस Saturday is the day for learning. तो do subscribe the channel and do not forget to hit the bell notification so that you don't miss any of the notification and keep sharing the videos, keep learning, keep earning. तो मिलते हैं किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।